Suicide Squad 2। Suicide Squad 2 इस मूवी में New Characters इंट्रोड्यूस होने वाले, यानी कि पूरी न्यू टीम कुछ पुराने मेंबर्स के साथ। इस वीडियो में हम इन्हीं न्यू मेंबर्स की हिस्ट्री, पावर्स के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। ब्लड स्पॉट। कॉमिक में ब्लड स्पॉट के तीन वर्जन हैं, लेकिन इस मूवी में हम ब्लड स्पॉट के फर्स्ट वर्जन रॉबर्ट दुबॉइस को देखने वाले हैं। इसने Superman वॉल्यूम 2 इशू 4 कॉमिक में डेब्यू किया था और ये कैरेक्टर Superman का एनिमी है। इसकी बैक स्टोरी ये है कि इसे मेंटल Breakdown होता है जब उसे पता चलता है कि वियतनाम वॉर में उसके जगह उसका भाई चले गया है। इसी का फ़ायदा लेक्स लूथर लेता है और उसे कहता है कि Superman उसका एनिमी है। रिवेंज लेने के लिए वो उससे टेलीपोर्टर और कई सारे वेपन्स देता है, जिसमें से एक वेपन क्रिप्टोनाइट बुलेट फायर करती है। ब्लड स्पॉट Superman को इंजर कर देता है, पर Superman इसे डिफीट करता है। इसकी पावर्स की बात करें तो इसके पास कई सारे वेपन्स और एक टेलीपोर्टर है। इस डिवाइस की मदद से कोई भी वेपन अपने पास टेलीपोर्ट कर सकता है और उसे यूज़ कर सकता है। मूवी में इसकी बैक स्टोरी थोड़ी चेंज हो सकती है और पावर सेम ही रहेगी। Polka dot man. ये कैरेक्टर Batman का माइनर विलन है और इसने डिटेक्टिव कॉमिक इशू 300 में अपना डेब्यू किया था। गॉथम सिटी में जब Batman फेमस होने लगा तब जो छोटे क्रिमिनल्स थे वो कॉस्ट्यूम पहन के क्राइम करने लगे। इनमें से एक था एबनर क्रिल। इसने एक कॉस्ट्यूम डिज़ाइन किया जिसपे अलग-अलग कलरफुल डॉट्स थे। एक बार इसकी और Batman की फाइट होती है और Batman इसे डिफीट कर देता है। इसकी पावर्स की बात करें तो इसके कॉस्ट्यूम पे जो डॉट्स है उसको वो एज अ वेपन यूज़ करता है। ये डॉट्स कॉस्ट्यूम से निकलते ही एक डिवाइस में चेंज हो जाते हैं, जैसे कि फ्लाइंग सॉसर, टेलीपोर्टेशन डिवाइस या कई सारे अलग चीज़ें। जैवलिन। ये कैरेक्टर फॉर्मर ओलंपिक एथलीट है जो कुछ रीजंस की वजह से क्राइम करना स्टार्ट कर देता है और ये ग्रीन लैंटर्न का माइनर विलन है। ग्रीन लैंटर्न से हारने के बाद ये Suicide Squad टीम को ज्वाइन करता है। Javelin hand to hand combat में एक्सपर्ट है और ये जैवलिन को एज अ वेपन यूज़ करता है और इसका सुपर विलन नेम भी जैवलिन ही है। Savant. ब्रायन डर्लिन इस कैरेक्टर ने बर्ड्स ऑफ प्रे इशू 56 कॉमिक में डेब्यू किया था। इसकी बैक स्टोरी ये है कि इसके पास एनॉर्मस फॉर्च्यून है और ये गॉथम सिटी में मूव करता है विजिलेंट बनने के लिए। इसका इन्वॉल्वमेंट देख Batman इसे डिस्करेज करता है और ये ब्लैकमेलिंग का बिजनेस स्टार्ट करता है, जो कि काफ़ी प्रॉफिटेबल साबित होता है। इसका एक पार्टनर भी है जो एक्स रशियन केजीबी एजेंट है। Savant ब्लैक कैनरी को किडनैप करता है Batman की आइडेंटिटी जानने के लिए, पर ऐसा नहीं होता है। इसने ओरेकल के साथ टीम अप किया था गॉथम नेबरहुड को क्लीन अप करने के लिए और इसने हंट्रेस के साथ भी टीम अप किया है गॉथम के माफियाज को डिफीट करने के लिए। इसके पावर्स की बात करें तो ये हैंड टू हैंड कॉम्बैट में एक्सपर्ट है, इसके पास जीनियस लेवल इंटेलेक्ट है और इसके कंप्यूटर स्किल काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, लेकिन केमिकल इम्बैलेंस की वजह से कभी-कभी कुछ चीज़ें भूल जाता है।
वीजल। वीजल फायरस्टॉर्म का एनिमी है और इसका debut the fury of Firestorm issue 35 comic में हुआ था। इसकी बैक स्टोरी ये है कि कॉलेज में इसे डिसरिस्पेक्ट करते थे और हर बार इसे वीजल बुलाते थे। इस वजह से वो काफ़ी इनसिक्योर हो गया और इसकी पर्सनैलिटी भी चेंज हो गई। आगे जाके ये टीचर बन गया और इसका असली नाम है जॉन मुनरो। ये जिस यूनिवर्सिटी में टीचर था वहाँ पे ऑलरेडी अच्छी पोजीशन पे वो लोग थे जो इसे डिसरिस्पेक्ट करते थे। जॉन को लगा कि ये इसके करियर को ख़त्म कर सकते हैं तो इसने वीजल की आइडेंटिटी अडॉप्ट कर ली और इनका मर्डर कर दिया। इसके बाद ये मार्टिन स्टेन को भी मारने की कोशिश करता है, पर ये फायरस्टॉर्म में ट्रांसफॉर्म होकर इसे डिफीट करता है। इसके बाद ये जेल चले जाता है और फिर Suicide Squad टीम को ज्वाइन करता है। एक मिशन के दौरान इसकी डेथ हो जाती है। वीजल के पास कोई स्पेशल पावर नहीं है, ये बस हैंड टू हैंड कॉम्बैट में एक्सपर्ट है। मूवी में हम शायद से न्यू 52 वर्जन वाले वीजल को देखेंगे, जो ज़्यादा एनिमलिस्टिक स्टेट में है। Black guard. Black guard the thousand इस ग्रुप का मेंबर है। इस ग्रुप को ज्वाइन करने से पहले भी ये एक क्रिमिनल ही था। इसके एक मिशन में वो बूस्टर गोल्ड को फेस करता है और ये थाउजेंड का मिशन फेल हो जाता है। ब्लैक गार्ड के वजह से थाउजेंड के कई सारे मिशन फेल होते हैं और इसी वजह से थाउजेंड ब्लैक गार्ड को एग्जीक्यूट करने का ऑर्डर देती है। Black guard hand to hand combat में एक्सपर्ट है और ये अपने आर्मर की मदद से मेस और शील्ड क्रिएट कर सकता है। कॉमिक में Suicide Squad के मिशन के दौरान इसकी भी डेथ हो जाती है। टी डी के इस कैरेक्टर के पास सबसे यूनिक पावर है। ये अपने हाथ को बॉडी से रिमूव कर सकता है और उनको एज अ वेपन यूज़ करता है। ये legion of super heroes team को ज्वाइन करने चाहता है, पर लीजन ने इसे रिजेक्ट कर दिया। Rat catcher 2। कॉमिक में रैट कैचर एक मेल कैरेक्टर है, पर इस मूवी में हम इस कैरेक्टर का फीमेल वर्जन देखेंगे। मूवी में इस कैरेक्टर का नाम है रैट कैचर 2, तो शायद से ये ओरिजिनल रैट कैचर की डॉटर रह सकती है या कोई और कैरेक्टर जिसने इसकी आइडेंटिटी अडॉप्ट की है। इस कैरेक्टर की पावर्स की बात करें तो ये रैट्स को कंट्रोल कर सकती है और ये एक गैस गन भी यूज़ करती है। मूवी में इसकी ओरिजिन स्टोरी काफ़ी अलग होगी। और एक बात, कॉमिक में रैट कैचर गॉथम सिटी से है, तो ये Batman का विलन है। मोंगल। मोंगल एक एलियन वॉरलॉर्ड है और ये मोंगल द एल्डर जो कि वॉर वर्ल्ड का रूलर है उसकी बेटी है। ये और इसका भाई Superman के साइड फाइट करते हैं और इस बैटल में मोंगल की ऑलमोस्ट डेथ हो जाती है, पर होती नहीं है। ये एक एलियन है तो इसके पास सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ है, स्पीड है और स्टैमिना है। कॉमिक में इसका भाई इसे मार देता है। थिंकर। कॉमिक में चार लोगों ने थिंकर की आइडेंटिटी अडॉप्ट की है, पर इस मूवी में हम फर्स्ट थिंकर क्लिफर्ड डिवो को देखेंगे। इसकी बैक स्टोरी ये है कि ये एक लॉयर था और इसे पता चलता है कि क्रिमिनल्स के पास स्किल्स है लेकिन ब्रेन नहीं है, तो इसने अपना करियर चेंज कर दिया और वो विलन्स को हेल्प करने लगा। ये कैरेक्टर Flash का विलन है और इसका लाइव एक्शन वर्जन भी हमने Flash सीजन 4 में देखा था। इसके पावर्स की बात करें तो ये टेलीकिनेसिस यूज़ करता है और माइंड कंट्रोल। इसके पास थिंकिंग कैप भी है जिससे इसकी पावर्स एनहांस होते हैं। इसका ब्रेन इसके बॉडी की एनर्जी को ड्रेन करता है जिसकी वजह से इसकी एज रैपिडली इंक्रीज होती है। King shark.
ये एक ह्यूमनाइड शार्क है और इसके जो फादर है वो असल में शार्क गॉड है। King shark ने फर्स्ट टाइम सुपर बॉय के साथ फाइट किया था और इस फाइट में सुपर बॉय ने इसे अपने हीट विजन से हरा दिया। अमेंडा वॉलर ने इसे टॉर्चर और फोर्स किया था Suicide Squad ज्वाइन करने के लिए। इस कैरेक्टर का लाइव एक्शन वर्जन हमने Flash टीवी सीरीज़ में देखा है और इस सीरीज़ में उसकी ओरिजिन स्टोरी पूरी अलग थी। इस सीरीज़ में वो एक मेटा ह्यूमन था। अब इस मूवी में King shark या तो मेटा ह्यूमन रह सकता है या वो शार्क गॉड का बेटा। इन दोनों ऑप्शन में से मुझे सेकंड वाले के ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं। इसके पावर्स की बात करें तो इसके पास सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ है, स्पीड है, इसके पास एनहांस सेंसेस है, ये अपने आप को हील कर सकता है और ये टेलीपैथी को भी रेजिस्ट कर सकता है। Peace maker Christopher Smith the peace maker ये एक पैसिफिस्ट डिप्लोमेट है जो कि पीस के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इसके विलेन मोस्टली डिक्टेटर्स और वॉरलॉर्ड्स है। इसे लगता है कि ये जिन भी लोगों का मर्डर करता है उनके गोश्त इसके हेलमेट में आके स्टोर होते हैं और इसे एडवाइस देते हैं। पीस मेकर बॉडी आर्मर और हेलमेट पहनता है कम्युनिकेशन के लिए और ये एडवांस वेपन यूज़ करता है। ये सारे New Characters इस मूवी में इंट्रोड्यूस होने वाले हैं। इस मूवी में और भी New Characters है जो अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं हुए। जहाँ तक पुराने टीम मेंबर्स की बात है तो तीन ही मेंबर्स इस मूवी में है, जो है रिक फ्लेग, Harley quinn और कैप्टन बूमरैंग। अब इस मूवी के डायरेक्टर James gunn है तो इस मूवी से एक्सपेक्टेशन थोड़े ज़्यादा है, तो वेट करते हैं इस मूवी का। तो ये था छोटा सा वीडियो Suicide Squad 2 के न्यू मेंबर्स पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।